Hello guys and welcome to my channel. तो दोस्तों, आज मैं आप लोग के लिए लेके आई हूँ lauki के हलवे की रेसिपी। lauki को इंग्लिश में bottle gourd बोला जाता है और हिंदी में इसे दूधिया भी बोलते हैं। ये बहुत ही फेमस dessert है, बहुत ही फेमस मिठाई है ये। अक्सर इस मिठाई को शादियों में सर्व किया जाता है। इसे बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही कम ingredients को इस्तेमाल करके ये बन जाता है। तो फिर चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हम लोग हमारे आज की इस रेसिपी को शुरू करते हैं। आज जो ये halwa मैं बना रही हूँ, मैं दो lauki का इस्तेमाल करके बना रही हूँ। दोनों ही lauki मैंने बड़े लिए बिग साइज़ के। तो सबसे पहले मैंने दोनों ही doodhi को अच्छी तरीके से ग्रेट कर लिया है इस तरह से। इसको ग्रेट करने में इसके जो बीज है वो भी मैंने इस्तेमाल कर लिए हैं, लेकिन अगर आप चाहें तो ये बीज आप निकाल के फेंक सकते हैं, लेकिन जो इसके बीज होते हैं वो बहुत ही हेल्दी होते हैं और अगर आप उसका इस्तेमाल करेंगे हलवे में तो वो ज़्यादा अच्छा होगा। लेकिन अगर आप चाहें तो इसे आप लोग ग्रेट करते वक्त निकाल के फेंक सकते हैं। तो halwa बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिया है एक बड़ा पतीला। हलवे को बनाने के लिए आपको एक बड़े पतीले की ही ज़रूरत होगी। तो पतीला मैंने गैस पे गर्म होने के लिए रखा है और अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी ग्रेट किया हुआ दूधिया। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि ऑलरेडी इसमें बहुत ज़्यादा पानी है। तो अब हमें क्या करना है, सबसे पहले तो हमें जो doodhi है इसको कवर कर देंगे और कवर करके हम लोग इसे 10 मिनट के लिए पकाएंगे दम पर। और उसके बाद हम लोग हाई फ्लेम करके ये जो दूधिया है इसका पूरा पानी सुखा देंगे, इसको पूरा ड्राई कर देंगे। इसके लिए आपको तकरीबन आधे घंटे तक लग सकता है, क्योंकि ये जो स्टेप है हलवे का यही सबसे ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग है। उसके बाद ये जो halwa है ये फटाफट बनके तैयार हो जाता है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इस दूधिया को मैंने कितनी अच्छी तरीके से ड्राई कर लिया है। इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं आपको नज़र आ रहा होगा अब। और ड्राई होते होते ये जो दूधिया है वो अच्छी तरीके से पक भी गया है, इसमें अब कोई कच्चापन नहीं है। देखिए इस तरह से आप इसको प्रेस करके देख सकते हैं। अगर ये थोड़ा भी कच्चा रहा तो वो आसानी से प्रेस नहीं होगा। तो अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी चीनी। तो यहाँ पे मैंने 100 ग्राम शुगर ली है। आप लोग चाहें तो आप शुगर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी इसमें ऐड कर सकते हैं। शुगर ऐड करने के बाद सबसे पहले हम लोग इसमें शुगर को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। हाई फ्लेम पे ही आपको पूरी मिक्सिंग करनी है। और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ मावा। यहाँ पे मैंने तकरीबन 150 ग्राम्स यानी 150 ग्राम मावा लिया है। मावा यानी खोया लिया है। मावा भी आप लोग अगर चाहें तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें बढ़ा सकते हैं या कम कर सकते हैं। और अब मावे को हम लोग इसमें अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। जो भी इसमें मावे के लम्स है उसको हम लोगों को अच्छी तरीके से ब्रेक कर देना है और इसको हाई फ्लेम पे हम लोग पकाएंगे जब तक कि ये जो मावा है पूरा डिज़ोल्व नहीं हो जाता है और ये जो दूधिया है उसके साथ मिक्स नहीं हो जाता है।
तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं किस तरह से मावा पिघलना शुरू हो गया है। और अब इसमें मैं ऐड करने वाली हूँ फूड कलर। सॉरी, मैं आपको एक स्टेप दिखा नहीं पाई, इसमें मैंने पहले भी इसी तरह से थोड़ा फूड कलर ऐड किया था, अब मैं इसमें वापस थोड़ा ऐड कर रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने लिया है एक कप दूध और उसमें मैंने एक पिंच ग्रीन कलर ऐड किया और उसको अच्छी तरीके से मिक्स करके मैंने उसको हलवे में ऐड कर दिया है। दूध की क्वांटिटी आपको सिर्फ एक कप ही लेनी है, उससे ज़्यादा दूध आपको इस्तेमाल नहीं करना है, वरना इसको फिर से आपको ड्राई करना पड़ेगा, जिसके लिए बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। तो अब इसको हम लोग अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे एक बार। तो यहाँ पे आप लोग देखेंगे कि इसको अच्छा खासा ग्रीन कलर आ गया है। अगर आप लोग चाहें तो फूड कलर अवॉइड कर सकते हैं, क्योंकि वो ज़्यादा हेल्दी भी नहीं होते। यहाँ पे मैं सिर्फ प्रेजेंटेशन पर्पज़ के लिए उसको ऐड कर रही हूँ। तो ये देखिए, इसको मैंने अच्छी तरीके से सुखा दिया है। जो भी मैंने दूध इसमें ऐड किया था उसको भी मैंने हाई फ्लेम पे एकदम ड्राई कर दिया है। और ये जो dudhi ka halwa आप देख रहे हैं एकदम सूख के तैयार है। तो अब हमारा dudhi ka halwa बनके हो गया है तैयार। इसको हम लोग गर्मा गर्म सर्व कर लेते हैं। तो लीजिए दोस्तों, हमारा गर्मा गर्म dudhi ka halwa या lauki ka halwa बनके तैयार हो गया है। इसको मैंने थोड़े काजू और बादाम से इस तरह से गार्निश कर लिया है। आप लोग चाहे तो जो भी आपको ड्राई फ्रूट्स पसंद है वो आप इसमें ऐड करके इसे सर्व कर सकते हैं, या फिर आप लोग इसे बिना ड्राई फ्रूट्स के भी सर्व कर सकते हैं। ये खाने में वैसे भी अच्छा लगता है। तो देखा आप लोगों ने किस तरह से सिर्फ तीन ingredients का इस्तेमाल करके doodhi, शुगर और मावा ये टेस्टी सा halwa बनके तैयार हो जाता है। इसे बनाने के लिए टाइम थोड़ा सा ज़्यादा लगता है, लेकिन जो इसका टेस्ट होता है बनने के बाद वो बहुत ही मज़ेदार होता है। इसे आप लोग आसानी से कोई भी पार्टी के लिए बना के सर्व कर सकते हैं, या फिर किसी स्पेशल ओकेशंस पे भी आप इसको आसानी से बना सकते हैं। तो गाइस, कैसी लगी आपको मेरी आज की ये रेसिपी, मुझे ज़रूर comment करके बताएं। और अगर आप लोगों को मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे चैनल JHATPAT KHANA को ज़रूर Subscribe करें, like comment share ज़रूर करें। Thank you for watching guys, good bye.